Good morning everyone. So this is the next uh, this is the topic from fundamental third unit. Okay, first unit और second unit completed है, fifth unit भी completed है, चार यूनिट बाकी है, third, fourth, sixth and seventh. So third unit का ये टॉपिक है, care of oral cavity, conscious patient. ठीक है, conscious patient का पढ़ेंगे, ओरल कैविटी कैसे क्लीन करते हैं, और unconscious patient का मीन्स जो बेहोश होते हैं या फिर बेड रिडन होते हैं उन पेशेंट का। So definition, it is the procedure of assisting the weak and debilitated for cleaning mouth by mechanical brushing of teeth and rinsing of the mouth. ठीक है, क्लीनिंग का मतलब ओरल कैविटी का केयर का मतलब क्या हो रहा है, हम लोग को जितना भी ओरल कैविटी या फिर ओरल कैविटी को क्लीन करना, माउथ केयर करना, मतलब हम लोग को साफ सफाई करना माउथ का mechanically by brushing the teeth और फिर पानी से धो के। ठीक है, पहले ब्रश करेंगे, जितना भी जहाँ पे भी प्लैक जमा हुआ रहेगा, जहाँ पे भी फूड डेब्रिस जमा हुआ रहेगा, उसको ब्रश करके मैकेनिकली निकालेंगे, फिर उसको पानी से धो देंगे। वो इसका डेफिनेशन है केयर ऑफ ओरल कैविटी और माउथ केयर का। ठीक है, indication mouth breather, patient on nil per oral. ठीक है, निल पर ओरल मीन्स वो कुछ नहीं खाते हैं माउथ से, उन उनको ब्रश ये सब माउथ केयर दिया जाता है। Oral surgery patient, patient of oxygen inhalation, children under three year, patient who are unable to maintain adequate oral hygiene. ऐसे पेशेंट जो अच्छे से ब्रश नहीं कर पा रहे हैं उनका, बच्चे जो तीन साल से छोटे हैं वो, और जो ऑक्सीजन इनहेलेशन पे है उनका, और जिनको खाने के लिए कुछ भी खाने से मना किया गया है उन लोगों का जो ब्रशिंग होता है, ब्रश होता है, वो कौन करता है, नर्सेस ही करती है। ठीक है, उनका माउथ केयर नर्सेस ही करती है। ओरल सर्जरी पेशेंट, ठीक है, आ, मतलब जिनका भी माउथ में सर्जरी हुए रहता है वैसे पेशेंट का भी क्लीनिंग नर्सेस ही करती है। Purpose to maintain the hygiene of mouth, teeth, gum and lips. ठीक है, कहाँ कहाँ का हाइजीन मेंटेन, हम लोग माउथ केयर क्यों कर रहे हैं, ताकि हम लोग साफ़ सफाई रख सके। तो कहाँ कहाँ साफ़ सफाई रख सके, माउथ में, टीथ में, गम में एंड लिप्स में। ठीक है, now next B, to clean mouth of mouth of food particles, plaque and bacteria. Bacteria को हटाना है, जितना भी आ, मतलब जमा हुआ है दांत के ऊपर, प्लैक जमा हुआ है उसको, या फिर फूड डेब्रिस है। ठीक है, खाना खाने के बाद छोटे मोटे फूड पार्टिकल्स जो है वो दांत में फंस जाते हैं, वो सबको क्लीन करने के लिए हम लोग माउथ केयर करते हैं। To alleviate discomfort resulting from unpleasant odour and taste, to enhance the wellbeing and comfort of comfort to stimulate appetite.
Okay, to alleviate discomfort resulting unpleasant odour and taste means जैसे कि अच्छे से केयर नहीं कर पाए तो हमको ऐसा लग रहा है कि उनके मुंह से बदबू आ रहा है या फिर उनको टेस्ट नहीं आ रहा है, उस कंडीशन में माउथ केयर किया जाता है। तो enhance the wellbeing and comfort of stimulate appetite. Bar bar brush करने से उनका एपेटाइट इंक्रीज होगा और उनका एपेटाइट को हम लोग स्टिमुलेट कर पाएंगे। इसीलिए ये पर्पस है माउथ केयर का, इसीलिए माउथ केयर किया जाता है। To prevent sores, caries, infection of oral tissue. Sores means oral sores जो होता है अंदर, मतलब छाला जो होता है उसको सोर्स बोला गया है, ठीक है। ब्रशिंग क्यों करना चाहिए, माउथ केयर क्यों करना चाहिए, ताकि छाले ना हो, कैरीज ना हो मीन्स आपका टीथ का डीके ना हो, और आपके ओरल टिश्यू में, आपके माउथ कैविटी, आपके बकल कैविटी में कोई भी टिश्यू में इन्फेक्शन की वजह से घाव ना हो, इसीलिए ब्रश करते हैं। To prevent dryness of mucous membrane, brush इसीलिए भी करते हैं ताकि जो माउथ है उसकी म्यूकस मेम्ब्रेन ड्राई ना हो, इसलिए, ठीक है। Now next check out the articles. Clean mouth tray, क्या क्या सामान रखोगे जब ओरल कैविटी केयर करने जाओगे तब। A clean mouth tray containing, नहीं वो कुछ और हैंड रिटन है, ठीक है, उसको मत देखो। A clean mouth tray containing मतलब एक बड़ा सा ट्रे होना चाहिए जिसमें हम लोग सब सामान को रख सकें। पहला है face towel, tumbler, tumbler means glass, ठीक है, या फिर फीडिंग कप कंटेनिंग वाटर, एक ग्लास होना चाहिए जिसमें भरा हुआ पानी होना चाहिए। सॉफ्ट ब्रिस्टल, सॉफ्ट सॉफ्ट वो वाला दांत वाला टूथब्रश होना चाहिए, टूथ पेस्ट, टूथ पाउडर और अवेलेबल डेंटिफ्राइस, ठीक है। या मंजन करते हैं तो मंजन, या फिर कोलगेट, जो भी टूथपेस्ट यूज़ करते हैं, कोलगेट, पेप्सोडेंट, जो भी, वो टूथपेस्ट रखना है। सोडियम क्लोराइड रखेंगे, थाइम ऑयल रखेंगे, diluted solution of potassium permanganate one ratio thousand, means अगर वन रेशियो पोटेशियम परमैंगनेट डाल रहे हैं सॉल्यूशन तो थाउजेंड रेशियो उसमें वाटर डलेगा, ठीक है। लिस्टरीन या क्लोरोहेक्सिडीन डालेंगे। क्लोरोहेक्सिडीन एक टाइप का केमिकल है जो माउथ वॉश में, माउथ वॉश बना हुआ रहता है क्लोरोहेक्सिडीन से, ठीक है। लिस्टरीन हो गया या फिर जो भी माउथ वॉश रहते हैं उसमें क्लोरोहेक्सिडीन प्रेजेंट रहता है, एक टाइप का केमिकल है, माउथ वॉश है, ठीक है। Now cotton applicant, cotton ball, cotton applicator या कॉटन बॉल, छोटा छोटा कॉटन का बना हुआ छोटा छोटा बॉल होना चाहिए। Emollient in the container, glycerin liquid, paraffin, Vaseline, coconut oil, ठीक है। एमोलिएंट का मतलब होता है कोई सा भी तेल या फिर कोई सा भी तेल या फिर ऑयली टाइप्स कुछ जो मॉइस्चराइज करने के लिए रख सके उसको एमोलिएंट बोलते हैं। जैसे साइकिल में ग्रीसिंग करते हैं ताकि वो मॉइस्चराइज बने रहे, वहाँ पे मॉइस्चराइजेशन बने रहे। वैसे स्किन के लिए ग्लिसरीन, लिक्विड पैराफिन, वैसलीन या कोकोनट ऑयल रखते हैं। K basin means kidney basin, emesis basin two, emesis basin two means जो वोमिट करते हैं या जो थूकते हैं ब्रश करने के बाद, वो सलाइवा को थूकने के लिए, ठीक है, एमेसिस बेसिन होता है। किडनी बेसिन मतलब होता है, के बेसिन मतलब किडनी बेसिन, जितना भी उनका ओरल कैविटी को क्लीन करेंगे उसके बाद जो भी कॉटन वॉटन बचेगा या फिर ब्रश करने के बाद जो रुई से क्लीन करेंगे एग्जैक्टली कोई कोई टीथ को या फिर वुंड है उसको या सर्जरी को, तो किडनी बेसिन में डर्टी या यूज्ड कॉटन रखते हैं, ठीक है। Small mackintosh, mackintosh means mackintosh, ठीक है, क्लीन ग्लव्स। मैकिनटोश का मतलब क्या होता है, बड़ा सा ऐसे लेदर का बना हुआ रहता है ताकि पानी जो है उनके पेशेंट के बेड पे ना गिरे, इसलिए मैकिनटोश रहता है, ठीक है। Now checkout, फिर प्रोसीजर करना है। प्रोसीजर के बाद after care, assist patient in getting comfortable position. आप उनका प्रोसीजर हो गया, मैं प्रोसीजर सब एक साथ पढ़ाऊंगी, ठीक है। ओरल केयर का प्रोसीजर कैसे करते हैं, step wise one two three ऐसे स्टेप वाइज मैं अलग से पढ़ाऊंगी उसको, सब प्रोसीजर को एक साथ पढ़ाऊंगी। फिर आफ्टर केयर, प्रोसीजर हो जाने के बाद आफ्टर केयर क्या करोगे, पेशेंट को कंफर्टेबल पोजीशन देना है। उसके बाद डिस्कार्ड द वेस्ट, जितना भी वेस्ट किडनी बेसिन में या फिर एमेसिस बेसिन में जहाँ पे भी पेशेंट थूका है एमेसिस बेसिन में, वो जो लिक्विड है या फिर कॉटन है यूज्ड, वो सबको क्या करना है, फेंकने के लिए डिस्कार्ड करना है, पहले फेंकना है, ठीक है। और जो भी यूजेबल है उसको यूज़ करना है क्लीन करके। Discard the waste, clean, I am sorry, clean the used article, जितना भी यूज्ड आर्टिकल है वो आर्टिकल को हम लोग को क्लीन करके रखना है। Replace the equipment on the right place, ठीक है। जहाँ पे उसका सेल्फ या जहाँ पे उसका रेक बना हुआ है माउथ केयर ट्रे को रखने के लिए या माउथ केयर इक्विपमेंट को रखने के लिए, जहाँ पे रेक बना हुआ है वहीं पे रखना है। सब कुछ रखने के बाद हैंड वॉश करना है, डॉक्यूमेंट करना है। फिर हैंड वॉश करने के बाद डॉक्यूमेंट करना है। Document the procedure including time, solution, आप कौन सा सॉल्यूशन यूज़ किए, कौन सा टूथपेस्ट यूज़ किए, ये सबको लिखना है और साथ में वो सबको डॉक्यूमेंट करना है, ठीक है। तो हम लोग डॉक्यूमेंटेशन क्यों करते हैं, the document in nursing intervention and client response, ठीक है। नर्सिंग का इंटरवेंशन मीन्स नर्सेस क्या क्या काम करती है उनका परफॉर्मेंस चेक करने के लिए, या फिर उनसे कोई गलती ना हो जाए। अगर कोई गलती हुआ होगा, जैसे कि टूथपेस्ट के जगह या मंजन के जगह कोई और केमिकल को दे दिए होंगे गलती से, गलती से फॉर एग्जांपल गलती से दे दिए, तो उसका दोबारा सही भी तो करना पड़ेगा ना, कुछ गलती हो गया तो। उस गलती को नोटिस करने के लिए या फाइंड आउट करने के लिए डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, ठीक है? ताकि नर्सेस से कुछ गलती हो जाए तो उसको दोबारा ठीक किया जा सके। और इंटरवेंशन मतलब डॉक्यूमेंटेशन किए रहेंगे, जो भी काम किए हैं वो, उसको डॉक्यूमेंट लिख के रखेंगे तो उनको पता चल जाएगा कि मैं आज सुबह या फिर एक घंटा या दो घंटा पहले ये गलती की थी और उसको मेरे को सुधारना है, तो वो पॉसिबल है। गलती पता होगा तो सुधारना पॉसिबल है, इसीलिए डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, ठीक है। और क्लाइंट का रिस्पॉन्स चेक करने के लिए कि पहले क्लाइंट कैसे रिस्पॉन्स किया था, अब क्लाइंट कैसे रिस्पॉन्स कर रहा है, वो चेक करने के लिए भी डॉक्यूमेंटेशन करते हैं। Now oral care of unconscious patient, जो unconscious patient रहते हैं या बेड रिडन पेशेंट रहते हैं उनका कैसे केयर किया जाता है oral care. Performing mechanical cleansing of teeth and mouth for unconscious patient, ठीक है। Performing mechanical cleansing of teeth and mouth of an unconscious patient. Oral care का मतलब क्या होता है? मैकेनिकली पहले ब्रश से क्लीन करना, उसके बाद पानी से धो देना, उसको बोलते हैं माउथ केयर, ठीक है। वैसे conscious patient में भी वही किए थे, पहले ब्रश टूथपेस्ट डाल के फिर पहले ब्रश किए, फिर उसको पानी डाल के धो दिए, ठीक है। वही unconscious patient में भी सेम डेफिनेशन है, लेकिन इसमें क्या है, पेशेंट unconscious है, हम लोग को उनका मुंह खुद ही खोलना पड़ेगा और खुद ही ब्रश करके खुद ही उन लोग को, उन लोग का सर को बैंड करके एमिट करवाना पड़ेगा, वोमिट करवाना पड़ेगा, जो भी सलाइवा है ब्रश करने के दौरान जो भी पानी है, वेस्ट पानी, उसको, ठीक है। क्यों करते हैं? What is the purpose of doing oral care of unconscious patient? To maintain healthy state, healthy state of mouth, ताकि जो पेशेंट unconscious है उसका मुंह बदबू ना आए, उसके मुंह से बदबू ना आए, उसके दांत में कैरीज ना हो, सड़े मत, प्लैग ना हो, बैक्टीरिया ना हो, ठीक है। इसीलिए टू स्टिमुलेट एपेटाइट, ठीक है। unconscious patient में भी जब वो उनका एपेटाइट इंक्रीज करने के लिए या उनका एपेटाइट को मीन्स उनका भूख को बढ़ाने के लिए या फिर स्टिमुलेट करने के लिए ओरल केयर किया जाता है। To provide sense of wellbeing, to massage the gum, ठीक है। ब्रश कर देंगे तो पेशेंट को अच्छा लगेगा इसलिए ब्रश कर देते हैं। To massage the gum means जो मसूड़ा है उसको मसाज हो सके इसलिए ब्रश करते हैं। To relieve discomfort resulting from unpleasant odour and taste, ठीक है, जो गंदा बदबू आता है वो सबसे बचने के लिए ब्रश किया जाता है। To prevent gum inflammation and infection, gum inflammation means जो मसूड़ा है वहाँ पे इन्फ्लामेशन ना हो, उसमें आ, मतलब रेडनेस ना हो, वहाँ पे इन्फेक्शन ना हो, वो सब ना हो करके या फिर उसके बचाव के लिए, इन्फ्लामेशन और इन्फेक्शन के बचाव के लिए ओरल केयर किया जाता है। Now next is check out the procedure.
ठीक है, जैसे ओरल केयर किया जाता है conscious patient में, वैसे ही oral care procedure unconscious patient में भी किया जाता है। प्रिपरेशन ऑफ क्लाइंट, सबसे पहले हम लोग को क्लाइंट को प्रिपेयर करना है। Check the condition of oral cavity, patient को लाना है, फिर उनका कंडीशन चेक करना है कि वो खुद ब्रश करने, unconscious है तो अपने ब्रश कर नहीं पाएंगे, खुद से ब्रश नहीं कर पाएंगे, तो हमको ये चेक करना है कि वो उनका दांत वांत जो है वो साफ़ है कि नहीं, कितने दिन से unconscious है और उनका जो माउथ है, बकल कैविटी है, वो साफ़ है कि नहीं। Now check the general condition of patient, तो फिर जनरल कंडीशन देखना है। General condition means vital sign देखना है पेशेंट का कि क्या क्या है, उसका टेम्परेचर कितना है, बॉडी टेम्परेचर कितना है, बीपी कितना है, रेस्पिरेशन कितना है, ठीक है। Now determine frequency of mouth care needed, तो पेशेंट कब से unconscious है उस पर डिपेंड करता है उनका फ्रिक्वेंसी, ठीक है। हम दिन में कितने बार उनको ब्रश करें वो हमको पता करना है कि दिन में कितने बार हम लोग को इसका ब्रश करना चाहिए। फिर अरेंज आर्टिकल, फिर क्या है, keep in mind doctor instruction, तो डॉक्टर जो भी इंस्ट्रक्शन दिए रहता है कि पेशेंट को इस केमिकल से ब्रश मत करना या फिर इस टाइप के मंजन से या टूथपेस्ट से ब्रश नहीं करना या पोटेशियम परमैंगनेट नहीं देना, ऐसा कोई भी इंस्ट्रक्शन दिया रहता है डॉक्टर, तो वो हमको याद रखना है, ठीक है। और जिस टाइप का हम लोग को माउथ केयर देना है उसके अकॉर्डिंग हम लोग को आर्टिकल अरेंज करके रखना है, ठीक है, आर्टिकल अरेंज करके रखना है। उसके बाद कौन-कौन सा सॉल्यूशन आप यूज़ कर सकते हो, that is potassium permanganate one ratio five thousand या वन रेशियो सिक्स थाउजेंड। जो unconscious patient है, conscious patient में क्या डाल रहे थे, वन रेशियो अगर पोटेशियम परमैंगनेट है तो थाउजेंड रेशियो वाटर डाल रहे थे, ठीक है। लेकिन जो unconscious patient है, जो कोमा में है या बेहोश है, unconscious है, उनका वन रेशियो फाइव थाउजेंड में डिज़ोल्व करना है, मतलब फाइव थाउजेंड पार्ट जो है वो वाटर होना चाहिए और वन पार्ट जो है वो पोटेशियम परमैंगनेट होना चाहिए, ठीक है, से लेकर वन रेशियो सिक्स थाउजेंड तक, मतलब सिक्स थाउजेंड ड्रॉप वाटर में वन ड्रॉप आप पोटेशियम परमैंगनेट डाल सकते हो। Now next is hydrogen peroxide, ठीक है, one ratio eight potassium, sodium chloride, one teaspoon to a pint of water, ठीक है, एक पिंच, वन पिंच, एक चम्मच पानी में एक चुटकी हम लोग को सोडियम क्लोराइड डालना है। Now next is lemon juice, two cup, two spoon to a cup of water, एक कप वाटर में दो स्पून लेमन जूस डालना है और पेशेंट का माउथ को हम लोग को क्लीन करना है, ठीक है। Thank you, the class is done. The next topic will be deal on next video. Okay, ये लास्ट वाला लेमन जूस वाला समझ में आया? एक कप वाटर में दो स्पून बस लेमन जूस डालना है और पेशेंट का माउथ को क्लीन करना है। Thank you.